आज हम आप लोगों के सामने सिक्सटी नाइन्थ bpsc के रिजल्ट को लेकर आए हैं। आप सब लोग जैसा कि जानते हैं, कल ही शाम को सिक्सटी नाइन्थ bpsc का रिजल्ट प्रकाशित हुआ है, जिसमें कि सिविल सेवा परीक्षा, सीडीपीओ परीक्षा और फाइनेंशियल ऑडिट ऑफिसर के रिजल्ट प्रकाशित हुए हैं। आपको यह जान के काफी खुशी होगी कि dhananjay IAS academy ने हर साल की तरह इस बार भी सिविल सेवा परीक्षा में अपना परचम लहराया है। dhananjay IAS academy के बच्चों ने डीएसपी में कुल पांच सीटों पर सफलता का परचम लहराया है। हमारे बीच अभी अभिषेक ठाकुर सर हैं, आप लोग जानते ही हैं dhananjay IAS academy में History के फैकल्टी हैं। किसी कारणवश dhananjay sir जो है वो अभी एक सेमिनार के सिलसिले में श्रीलंका में है, बट उन्होंने वहां से ही अपना बेस्ट विशेष और वार्म विशेष भेजा है सभी कैंडिडेट्स को। बहुत ही जल्द जैसे ही वो इंडिया आते हैं हम लोग एक फेलिसिटेशन समारोह भी रखेंगे, जिसमें कि सभी चयनित बच्चों को बुलाकर हम लोग सम्मानित करेंगे। आज हम लोग इसी परिप्रेक्ष्य में आपके सामने उपस्थित हुए हैं कि इस सक्सेस की जर्नी को आपके सामने बता सके, बच्चों से आपको रूबरू करा सके, साथ ही साथ इस सेलिब्रेशन को आपके बीच हम लोग बांट सके। तो सबसे पहले ठाकुर सर को मिठाई के साथ बहुत बहुत बधाई हो सर, आपके मार्गदर्शन में। Thank you sir.
देखिए, बार बार हम कहते हैं कि bpsc अगर पहाड़ है तो हम भी माझी की धरती से हैं, जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं। अब bpsc के इस बार सिलेक्शन का रिजल्ट जो आया है, सिलेक्शन हुआ है, इसमें हम देख रहे हैं कि जितने मात्रा में हमारे पास सिलेक्शन हुआ है वो अगर उसका परसेंटाइल निकाला जाए तो बाकी सभी संस्थानों से कहीं बेहतर हमारा रिजल्ट दिखा, दिखाई दे रहा है। अगल बगल आसपास जितने भी विद्यार्थी यहाँ रह रहे हैं वो आएंगे कुछ समय बाद, और dhananjay sir जब श्रीलंका से सेमिनार के बाद लौटेंगे तो हम लोग एक बेहद बृहद कार्यक्रम रखेंगे जिसमें सभी बच्चों को सम्मानित किया जाएगा। जितने भी सफल विद्यार्थी हैं वो सभी सफल विद्यार्थियों को dhananjay IAS academy और हमारी फैकल्टी टीम की तरफ से, मैनेजमेंट टीम की तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। आप और आगे बढ़िए और तरक्की कीजिए और आगे UPSC भी दीजिए। dhananjay IAS academy ने इतिहास रचते हुए इस बार 46 से ज्यादा सिलेक्शन, अभी तक का जो हम लोग का काउंटिंग चल रहा है, अभी लगातार चल ही रहा है कि 46 से ज्यादा रिजल्ट आ चुके हैं और सभी रिजल्ट आपके पीछे बोर्ड पर प्रकाशित किए जा रहे हैं। आप एक एक करके सबका नाम पढ़ेंगे। इन नामों को पढ़ने के बाद जो विद्यार्थी इसको तैयारी करने वाले देख रहे हैं वो इस बात को समझेंगे कि आप भी ये काम कर सकते हैं। dhananjay IAS academy एक ऐसा माध्यम है जो बिहार में एक ऐसा प्लेटफॉर्म आपको दे रहा है जहां गरीब से गरीब बच्चा, कमजोर से कमजोर बच्चा आकर अपने आप को साबित करके एक अच्छा पद प्राप्त कर रहा है और समाज में प्रतिष्ठा प्राप्त कर रहा है। तो एक एक करके हम देखेंगे सर।
हेलो, ऐसा है कि किसी भी बच्चे के सिलेक्शन में इंस्टीट्यूट का रोल, उसकी अपनी मेहनत, साथ में उसके पीयर ग्रुप वगैरह का रोल, मोटिवेशन, ये तो होता ही है फैक्टर। एक जो बड़ी बात है dhananjay IAS academy में कि हम लोग जो भी क्लेम कर रहे हैं वो कोई ऐसा नहीं कि बस पब्लिसिटी के लिए कर रहे हैं। हमारे यहाँ एक एक बच्चे का रिकॉर्ड है, कौन किस प्रोग्राम से जुड़ा है, किसने किस स्टेज पे हमें ज्वाइन किया, क्या वीकनेस क्या स्ट्रेंथ, उसके वीडियोस रिकॉर्डिंग तक अवेलेबल है कई सारे बच्चों के हमारे पास। तो हम जो भी क्लेम करते हैं हम उसे ओन करते हैं। <clears throat> सिर्फ dhananjay IAS academy bpsc के क्षेत्र में सिर्फ पटना ही नहीं बल्कि बिहार का सबसे विश्वसनीय संस्थान बन चुका है पिछले चार bpsc से। जी हां दोस्तों, छियासठवीं, सड़सठवीं, अड़सठवीं और उनहत्तरवीं bpsc में सर्वाधिक रिजल्ट देने वाला बिहार का एकमात्र संस्थान dhananjay IAS academy रहा है। इतना ही नहीं, हमारे बच्चे झारखंड लोक सेवा आयोग में भी चयनित हो चुके हैं। हाल ही में हमारे एक छात्र का रिंग सेरेमनी था जो झारखंड लोक सेवा आयोग में डिप्टी एसपी के पद पर कार्यरत है। इतना ही नहीं, सड़सठ छियासठवीं bpsc में हमारे स्टूडेंट आयुष कृष्णा का जो रैंक नाइन आया था, उसने इंडियन फॉरेस्ट सर्विस को ही क्वालिफाई किया था। तो दोस्तों इसी के साथ शुरू करते हैं सिक्सटी नाइन्थ bpsc के हमारे टॉपर्स से और जानते हैं उनके बारे में। जी हाँ दोस्तों, कुल पांच बच्चों ने इस बार डिप्टी एसपी में <clears throat> सफलता हासिल हासिल की है। सभी के नाम और रैंक आपके सामने हैं। Sarvesh Kumar rank two, Shivam Tiwari rank three, Navneet Anand rank sixteen, Ankit Kumar Ranjan rank तेईस और भावना कुमारी रैंक एक सौ सोलह। इन सभी के आपको प्रोग्राम रिलेटेड डिटेल्स भी आपको dhananjay IAS academy के यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। आप sixty ninth BPSC selected candidate के <clears throat> प्लेलिस्ट में जाएंगे तो इनके मॉक इंटरव्यू की भी आपको एक झलक वहां पर मिल जाएगी। जी हां दोस्तों, dhananjay IAS academy सिर्फ कहता नहीं है बल्कि करता है, और जो करता है उसको दिखाता भी है। और आपके पास ये सारे अवेलेबल वीडियो फॉर्मेट भी अवेलेबल है। हम सिर्फ ये नहीं कह रहे कि ये हमारे बच्चे हैं, बल्कि प्रमाण के साथ हम कह रहे हैं, ऑथेंटिसिटी के साथ कि ये हमारे ही बच्चे हैं। और ये हमारे पास पूरा का पूरा रिकॉर्डेड वीडियो यूट्यूब पे भी अवेलेबल है। चलिए
सर सर ऐसा क्या कारण है कि हमारे पास से इतने सारे डीएसपी सेलेक्ट हो रहे हैं?
जी हाँ, देखिए ऐसा है कि एक तो सबसे ज्यादा इस इंस्टीट्यूट की विश्वसनीयता मेंस को लेकर जो बच्चों के बीच में है, सर्वाधिक बच्चे मेंस के क्लासरूम में ज्वाइन करते हैं, जिनकी राइटिंग स्किल बेहतर होती है। जाहिर सी बात है हमारे यहाँ के प्रोग्राम में बेहतर के कारण वो मेंस में इतना बेहतर नंबर लाते हैं कि अन्य जगहों से कम से कम वो चालीस से पचास नंबर के मार्जिन में रहते हैं। तो जाहिर सी बात है वो डीएसपी के लिए आपको रैंक ऑलमोस्ट फिफ्टी के अंदर लाना होता है और उसके लिए आपको मेंस में मार्जिन का बहुत बड़ा रोल है।
एक हमारा प्रोग्राम डैम्प चलता है, वो उसके माध्यम से हमारे बच्चे बहुत ज्यादा सीखते हैं सर राइटिंग, और शायद यही कारण है कि हम लोग इतने ज्यादा मात्रा में रिजल्ट दे पा रहे हैं।
जी, डेली आंसर राइटिंग। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी हाँ जी हाँ जी।
आगे चलते हैं सर।
अब <clears throat> Sarvesh Kumar rank two deputy SP, ये हमारे इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम से हैं, साथ ही डैम्प के भी गाइडेंस प्रोग्राम से हैं, जो डेली आंसर <clears throat> राइटिंग प्रैक्टिस होती है। नेक्स्ट आपके हैं शिवम तिवारी, इनका भी <clears throat> ऑलरेडी इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम से है। आपके यूट्यूब चैनल पे दोनों के इंटरव्यू के सैंपल्स आपके ऑलरेडी पब्लिश किए जा चुके हैं, आप चाहें तो वहां से देख सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं। आगे नवनीत राणा, ये भी rank 16, Navneet Anand rank 16 deputy SP, ये भी हमारे इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम से हैं और <clears throat> हमारे यहाँ से ही सफलता हासिल की है इन्होंने।
नवनीत आनंद,
Next Bhavna Kumari deputy SP rank 116, ये भी जो है हमारे <clears throat> इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम साथ ही मेंस टेस्ट सीरीज, मेंस के टेस्ट सीरीज से जुड़ी थी और इन्होंने ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही कोर्सेज को परचेज किया था। जी हाँ, आपके <clears throat> जानकारी के लिए बता दूं, मेंस टेस्ट सीरीज से हमारे यहाँ भावना कुमारी जो कि रैंक 116 में <clears throat> डिप्टी एसपी में चयनित हुई हैं। Ankit Kumar Ranjan deputy SP rank 23, ये भी Dhananjay IAS Academy के ही प्रोग्राम से जुड़े थे।
हाँ,
आगे बढ़ते हैं, संध्या आनंद। जी हाँ, आपको एक <clears throat> जानकारी मैं बता दूं, संध्या आनंद हमारे Dhananjay IAS Academy की पहले ही बैच की स्टूडेंट थी। सिक्सटी सेवेंथ bpsc का जो मेंस का बैच लॉन्च हुआ था, <clears throat> मेंस के आपके regular GS programme as well as history optional के बैच की स्टूडेंट थी। इनका सिक्सटी सेवेंथ में भी मेंस में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे काफी अच्छे रिजल्ट को लेकर, क्योंकि ऑब्वियसली हिस्ट्री ऑप्शनल और मेंस जीएस में भी इनका आंसर राइटिंग वगैरह काफी बेहतर था। बट लकीली ठीक है, जब आए देर आए दुरुस्त आए, इन्होंने सिक्सटी नाइन्थ bpsc में सफलता हासिल की। कल ही शाम को जब <clears throat> इनके रिजल्ट के बाद इनसे बात हुई, काफी खुशी मिली हमें भी एज एन <clears throat> इंस्टीट्यूट हमें ये जानकर कि हमारे कैंडिडेट ने काफी लंबे समय के संघर्ष के बाद सफलता हासिल की है। तो संध्या को काफी बधाई और आने वाले एग्जाम्स की भी शुभकामनाएं। तो सिक्सटी नाइन्थ में इन्हें एलईओ का पोस्ट मिला है। अगला आकांक्षा जो कि एलईओ के पद पे चयनित हुई है। नेक्स्ट प्रीति शाह जो कि अगेन एलईओ के पद पर चयनित हुई हैं, labour enforcement officer. Next Harsh Rahul, ये सप्लाई इंस्पेक्टर जो कि ब्लॉक सप्लाई ऑफिसर प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी के तौर पे कार्य करेंगे, ये भी हमारे यहाँ से सिक्सटी नाइन्थ bpsc में सेलेक्ट हुए हैं। नेक्स्ट उत्कर्ष दुबे, ये भी आपका <clears throat> ब्लॉक सप्लाई अफसर के पोस्ट पे चयनित हुए हैं। सप्लाई इंस्पेक्टर एक्चुअली ये पूर्व का जो है, पहले का पद का सृजन सप्लाई इंस्पेक्टर के नाम से होता था, वर्तमान में ये पद जो है वो ब्लॉक सप्लाई ऑफिसर कहलाता है। ठीक है। नेक्स्ट जो है Saurabh Kumar, assistant registrar cooperative society. जी हाँ <clears throat> दोस्तों, assistant registrar cooperative society level nine का पद है और यह जो है आपका काफी बेहतर रैंक वालों को ही मिलता है। तो जाहिर सी बात है Dhananjay IAS Academy के बच्चे हमेशा ही टॉप रैंक में ही क्वालिफाई करते हैं। सौरभ कुमार ने भी इसे प्रूफ किया है, बेहतर रैंक लाने के बावजूद इन्होंने एआरसीएस को ही अपना पहला सर्विस प्रेफरेंस दिया है। नेक्स्ट स्मृति भारद्वाज, अगेन ये लेबर इन्फोर्समेंट ऑफिसर में चयनित हुई हैं। अगली <clears throat> जो है वो है सृष्टि शर्मा, ये भी एलईओ के पद पर चयनित हुई हैं। नेक्स्ट इज सौरभ कुमार, जो कि एलईओ के पद पर चयनित हुए हैं। ओम प्रकाश चौधरी, ये भी एलईओ के पद पर लेबर इन्फोर्समेंट ऑफिसर के पद पे चयनित हुए हैं। हिंदी में इसे श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, कीर्ति सप्लाई इंस्पेक्टर, जी हाँ, ब्लॉक सप्लाई ऑफिसर के पद पर चयनित हुई हैं। 69th BPSC में Dhananjay IAS Academy के <clears throat> कैंडिडेट रहे हैं। नेक्स्ट अमरजीत कुमार, जो कि बीपीआरओ ब्लॉक पंचायती राज ऑफिसर के पद पर चयनित हुए हैं। यह भी एक काफी महत्वपूर्ण विभाग होता है ब्लॉक लेवल पे पंचायती राज व्यवस्था और उसके जुड़े हुए स्कीम्स को इंप्लीमेंट करने के लिए। नेक्स्ट जो है आपका सचिन आनंद, ये रेवेन्यू ऑफिसर के पद पर चयनित हुए हैं। रेवेन्यू ऑफिसर जो आगे चलकर सर्कल ऑफिसर बनते हैं, अंचल अधिकारी और जमीन संबंधी मामलों को राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं। आगे बढ़ते हैं, चाहत कुमारी अगेन रेवेन्यू ऑफिसर के पद पर चयनित हुई हैं। Next one is Rajan Kumar Singh revenue officer, Nishant Kumar revenue officer, Punkesh Raj revenue officer, Himanshu Dev revenue officer, Lovely Kumari revenue officer, Gulshan Kumar revenue officer, Shashi Bhushan Kumar revenue officer, Dev Kumar revenue officer, Vivek Kumar Raj revenue officer, Ujala Raj Sinha block Panchayati Raj officer, Sonam Prasad revenue officer. Sonam Prasad के बारे में बताते चलूं कि ये हमारे यहाँ फाउंडेशन बैच की बच्ची थी और इनिशियल प्रोग्राम से ये यहाँ जुड़ी थी और अपने पहले ही अटेम्प्ट में इन्होंने ये सफलता हासिल की है। तो इनको बहुत बहुत बधाई Dhananjay IAS Academy की तरफ से, और अभी आने वाले एग्जाम्स में भी इनके लिए एक बेहतर करियर की हम लोग आशा करते हैं। आगे बढ़ते हैं, Shweta revenue officer, Samrat Kumar revenue officer, Rupa Kumari revenue officer, Riya Rani revenue officer, Priyanka revenue officer, Ashwini Kumar Arya revenue officer, Avinash Mishra block supply officer, Abhishek Ranjan. जी हाँ, जैसा कि हमने बताया था कि सिर्फ <clears throat> सिविल सेवा में ही नहीं बल्कि फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, जो कि इस बार एक नई सेवा संवर्ग को जोड़ा गया था bpsc परीक्षा में, उसमें भी हमारे छात्रों ने अपनी सफलता का परचम लहराया है। जी हाँ, पहली बार जो ये पद जोड़ा गया इसको लेकर भी Dhananjay IAS Academy में अलग से एक विशेष बैच की व्यवस्था की गई थी और बड़े पैमाने पे लोग इसमें शामिल भी हुए थे, तैयारी भी कराई गई थी और इस पद पे Dhananjay IAS Academy के कई सारे बच्चों ने अपने सफलता का परचम लहराया है। तो इसी क्रम में देखते हैं <clears throat> एफएओ रैंक 11 अभिषेक रंजन, जो कि Dhananjay IAS Academy के ही छात्र हैं। नेक्स्ट साध्वीकांत रैंक 92 एफएओ।
फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर, इनका रैंक 92 है और ये भी जो है धनंजय आईएएस के ही छात्र हैं। Next is Riya Verma, rank 107, ये भी dhananjay IAS academy से ही एफएओ में चयनित हुए हैं। Next is Mamta Kumari, rank 188 and FAO officer. Next <clears throat> ये जो अभी हमने देखे, ये जस्ट इनिशियल कुछ छात्रों के हमने अभी यहाँ पे प्रेजेंटेशन लगाए हैं। कुल पूरी विवरणी अभी भी हमें जैसे जैसे पता लग रहा है छात्रों के माध्यम से, अभिभावकों के माध्यम से, फैकल्टीज के माध्यम से, हम लोग और ज्यादा अभी कैलकुलेशन कर रहे हैं। अभी तक के हिसाब से टोटल 46 सिलेक्शन जो है वो dhananjay IAS academy से हो चुके हैं, जबकि टॉप रैंक में कुल 5 डीएसपी जो है वो dhananjay IAS academy से चयनित हो चुके हैं। आने वाले समय में और भी ज्यादा रिजल्ट्स की संभावना है, तो जैसे ही पूरा अपडेट मिलेगा हम उसे भी आपको आपके सामने लेकर आएंगे। साथ ही साथ dhananjay sir के इंडिया में वापस आने के बाद जो है हम लोग एक फेलिसिटेशन समारोह करेंगे, जिसमें सभी चयनित बच्चों को बुलाया जाएगा और उन्हें मुख्य अतिथि महोदय के द्वारा सम्मानित किया जाएगा। तो जैसा कि आपने देखा 69th bpsc के कुछ चयनित अभ्यर्थियों का हमने यहाँ पर आपके सामने परिचय कराया। सभी चयनित अभ्यर्थियों को हम लोग फेलिसिटेशन समारोह में लेकर आएंगे। तो इसी के साथ अभी 70वीं bpsc के लिए भी सभी छात्रों को अग्रिम शुभकामनाएं एवं विशेष तौर पे बधाई शुभकामनाएं। साथ ही साथ मेंस बैच के लिए भी <clears throat> 13 दिसंबर को प्रीलिम्स के बाद हम लोग एक मेंस बैच शुरू करेंगे 78 bpsc का, जिसमें कि अगेन हम लोग इस बार के 2000 सीटों की वैकेंसी को देखते हुए हमारा टारगेट होगा कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे dhananjay IAS academy से क्वालिफाई कर सकें। सो इसी के साथ all the best, thank you.